भारत का वाराणसी शहर अपने धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व के लिए मशहूर है। यहाँ हर साल लाखों श्रद्धालु गंगा घाट के दर्शन करने के लिए पहुँचते हैं। कहने को तो वाराणसी या बनारस में कई मंदिर हैं, लेकिन रत्नेश्वर मंदिर जैसा कोई और मंदिर नहीं है। इसकी एक खासियत इसे अन्य मंदिरों से अलग बनाती है। दरअसल, अन्य मंदिरों के अलावा यह मंदिर तिरछा खड़ा हुआ है। जी हाँ, इस प्राचीन मंदिर को देखकर इटली के पीसा टॉवर की याद आ जाती है। आपको शायद अब तक इस मंदिर के बारे में पता नहीं होगा, लेकिन यह एक ऐसी इमारत है जो पीसा से भी ज़्यादा झुकी हुई और लंबी है। पीसा टॉवर लगभग चार डिग्री तक झुका हुआ है, लेकिन वाराणसी में मणिकर्णिका घाट के पास स्थित रत्नेश्वर मंदिर लगभग नाइन डिग्री तक झुका हुआ है। कुछ रिपोर्टों के अनुसार मंदिर की ऊंचाई चौहत्तर मीटर है, जो पीसा से 20 मीटर ज़्यादा है। ऐतिहासिक रत्नेश्वर मंदिर सदियों पुराना है। वाराणसी का रत्नेश्वर मंदिर महादेव को समर्पित है। इसे मातृऋण महादेव, वाराणसी का झुका मंदिर या काशी करवात के नाम से भी जाना जाता है। रत्नेश्वर मंदिर मणिकर्णिका घाट और सिंधिया घाट के बीच में स्थित है। ये साल के ज़्यादातर समय नदी के पानी में डूबा रहता है। कई बार पानी का स्तर मंदिर के शिखर तक भी बढ़ जाता है। ऐसा कहा जाता है कि मंदिर का निर्माण 19वीं शताब्दी के मध्य में हुआ था। मंदिर को 1860 के दशक से अलग अलग तस्वीरों में चित्रित गया है। यह मंदिर क्यों झुका हुआ है, इसके पीछे भी एक कहानी है। ऐसा कहा जाता है कि ये मंदिर राजा मानसिंह के एक सेवक ने अपनी मां रत्नाबाई के लिए बनवाया था। मंदिर बनने के बाद उस व्यक्ति ने गर्व से घोषणा की कि उसने अपनी मां का कर्ज चुका दिया है। जैसे ही ये शब्द उनकी जुबान से निकले, मंदिर पीछे की तरफ झुकने लगा, ये दिखाने के लिए कि किसी भी मां का कर्ज कभी नहीं चुकाया जा सकता। इस तीर्थ का गर्भगृह वर्ष के ज़्यादातर समय गंगा के जल के नीचे रहता है। अगर हम इस मंदिर की वास्तुकला के बारे में बात करें तो इसका निर्माण शास्त्रीय शैली में नगर शिखर और फामसान मंडप के साथ किया गया है। वास्तुकला के बारे में मंडप सार्वजनिक स्थानों के लिए एक स्तंभित हॉल है। बहुत ही दुर्लभ संयोजन के साथ मंदिर पवित्र गंगा नदी के निचले स्तर पर बनाया गया है। दिलचस्प बात यह है कि जल स्तर मंदिर के शिखर के टॉप तक पहुंच सकता है। ऐसा लगता है कि जैसे बिल्डर को पता था कि इस मंदिर का ज़्यादातर हिस्सा पानी के भीतर रहेगा, इसका निर्माण बहुत कम जगह पर किया गया है।
हालांकि यह मंदिर आज भी पानी के भीतर है, लेकिन इसे आज भी संरक्षित और मूल्यवान माना जाता है। मानसून के दौरान इस मंदिर में कोई भी अनुष्ठान नहीं किया जाता। बारिश के मौसम में कोई भी पूजा या प्रार्थना की आवाज़ सुनाई नहीं देती। घंटियों को बजते कोई देख और सुन नहीं सकता। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि यह एक शापित मंदिर है और पूजा अर्चना करने से उनके घर में कुछ बुरा हो सकता है। अगर आप इस मंदिर की पुरानी तस्वीरें देखें तो पाएंगे कि मंदिर पहले सीधे ही खड़ा था। हालांकि वर्तमान समय में ये तिरछा दिखता है। बताया जाता है कि एक बार घाट ढह गया था और झुक भी गया था, बस तब से ही ये तिरछा हो गया है। आध्यात्मिकता की तरफ झुकाव रखने वाले लोगों को छोड़कर बड़ी संख्या में यात्रियों को अभी तक इस मंदिर के बारे में नहीं पता है। पीसा की झुकी मीनार से ज़्यादा झुके होने के बाद भी यह मंदिर गुमनामी में खो गया है। लेकिन अब जब भी आप वाराणसी की यात्रा पर जाएं, तो रत्नेश्वर मंदिर की यात्रा करना ना भूलें।